नमस्कार आप देख रहें देशच टीवी और मैं हूँ निलेश दर्बंगा जिले के सिंवारा प्रखन के कलगाउं पंचायत में बंदरों की धमाज चौप्टी चल रही है इस इलाके में बंदरों का इस तरह से आतंग खैल गया है कि यहां के लोगों का जीना मोहाल हो गया है ये खुखार बंदर बड़े बुजूर्ग और बच्चों पर आक्रमन कर इन्हें जक्मी ही नहीं या इस इलाके के खेती को भी नश्ट कर रहे हैं पंचायत के कल्यांकरी स्थान के आसपास खेतों में यह डटे रहते हैं फल सब्जी तबाह करते हैं और घरों में घुषकर उपद्रव भी मचाते हैं स्थानिय लोगों ने वन विभाग और प्रशासन से त्राहिमाम अपील की है कि इन बंदरों के आतंग से इन्हें जल्द मुक्ती दिलाई जाए देशाष टीवी ने जब श्रिंग वारा के लोच्पा अध्यक्ष जय प्रकाज ज्जा से बात की तो जय प्रकाज ज्जा ने इस बारे में क्या कहा यह सुनिए आज पूरे देश किसानों पर नजर लगाए बैठे हैं नजर लगाना भी चाहिए क्योंकि इस करोना महावारी के समय में आर्थी किस्तिती सुधारने के लिए किसान किशी तरह घर के आसपास भी सबजी जाते हैं लेकिन आज कलिगाओं पंचाइद के कल्यान करियर स्थान के आसपास में जो सिंग्वारा परखंड के अंतर गता है वहाँ पे बंदरों ने इस तरह तवाही मचाए रखा है कि सबजी क्या घर के भोजन तक उठा ले जाते हैं देखना है कभी सिक किसानों को बन विखाग शुटकारा दिलाते हैं देशस टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा कर हर खबर से लाइफ अपडेट रहें पढ़ते रहें देशस टाइम्स खबरों का गरम भा